Great good morning to all. जैसा कि हम लोगों ने indianconstitution के, भारत के संविधान के कई एक फीचर्स के बारे में, इसके कई एक कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। किस प्रकार से हमारा संविधान विश्व का सबसे बड़ा रिटन लेंथिएस्ट कॉन्स्टिट्यूशन है, इसके फंडामेंटल राइट्स हैं, इंडिपेंडेंट और इंटीग्रेटेड जुडिशियरी है, ठीक है। तो इन तमाम फीचर्स पढ़ने के बाद एक हमारा अगला फीचर्स है directive principle of state policy, ठीक है। यह भी हमारे भारतीय संविधान का एक महत्वपूर्ण फीचर है, इसके कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। तो directive principles of state policy के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। Directive principle of state policy को जो है पार्ट जो है चार में रखा गया है भारतीय संविधान के अंतर्गत, ठीक है। ये बस कह सकते हैं फैक्चुअल नॉलेज के लिए मैं बता देना चाहता हूं। और इसे अगर आप पूरा के पूरे directive principles of state policy को अगर तीन एक कह सकते हैं ना कैटेगरीज वाइज आइडियोलॉजिकली, मतलब ऐसे कोई डिवीजन नहीं है, बट आइडियोलॉजिकली, ठीक है, अगर आप इसे डिवाइड करना चाहते हैं, इसे कैटेगराइज करना चाहते हैं, तो आप इसे तीन जो है ब्रॉड कैटेगरी में इसको फर्दर जो है डिवाइड कर सकते हैं आइडियोलॉजिकली, ठीक है। ऐसे कोई फैक्चुअल इसमें जो है डिवीजन करके बताया नहीं गया, लेकिन आइडियोलॉजी इसे तीन कैटेगरीज करने हम, जैसे एक हो गया सोशलिस्ट, दूसरा है गांधीयन और तीसरा है लिबरल इंटेलेक्चुअल। तो ये तीन स्पेसिफिक कैटेगरीज वाइज जो है ideologically you can further divide the directive principles of state policy. Is that clear? तो ये पहला सोशलिस्ट, दूसरा गांधीयन, तीसरा लिबरल इंटेलेक्चुअल, ठीक है। तो सबसे बड़ी प्रश्न जो है, अगर कोई व्यक्ति या कोई स्टूडेंट यह पूछ सकता है कि आखिर इस डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स के इतने कह सकते हैं कि रूल्स एंड रेगुलेशन होने के बावजूद भी इस डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स का उद्देश्य क्या है। देखिए, आप सबसे पहली बात है डायरेक्टिव। डायरेक्टिव अगर आप इस वर्ड्स पे ध्यान दें, इस शब्दों पे अगर आप, आप थोड़ा ध्यान विशेष दें, तो डायरेक्टिव, डायरेक्टिव मतलब निर्देश देना, ठीक है। डायरेक्टिव किसी को हम डायरेक्शन दिखाते हैं कि भाई आप इस डायरेक्शन में जाइए, आप उत्तर दिशा की ओर जाइए, आप दक्षिण दिशा की ओर, आप पूर्व और पश्चिम, इस तरह के हम जो है उन्हें डायरेक्शन देते हैं। मतलब हम एक एक प्रकार से हम उसे गाइडेंस दे रहे हैं, एक प्रकार से हम उसे मेंटरशिप कर रहे हैं, हम उसे निर्देश देते हैं। जैसे कोई टीचर अपने विद्यार्थियों को एक गाइड प्रोवाइड कराता है, एक निर्देश देता है कि भाई इस प्रकार से तैयारी करो तो आपका इसमें सिलेक्शन हो जाएगा, इन इन पुस्तकों को, इन इन बुक्स को पढ़ो तो आपका जो है इससे क्वेश्चंस अधिक पूछे जाते हैं, इस प्रकार से आंसर राइटिंग होनी चाहिए। तो इन तमाम एक, एक चीजें क्या है, एक प्रकार का डायरेक्शन है, एक प्रकार का डायरेक्टिव है जो टीचर अपने स्टूडेंट को देता है, ठीक है। तो वही है डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स, मतलब कुछ ऐसे तत्व, कुछ ऐसे सिद्धांत, कुछ ऐसे प्रिंसिपल्स जो है संविधान में बताए गए हैं जो कि आने वाले भविष्य में कोई अगर नियम कानून या कुछ भी रूल्स एंड रेगुलेशन फ्रेम किए जाते हैं इंडियन पार्लियामेंट के द्वारा, तो इन डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स, इन निर्देशक तत्वों, इन निर्देशक सिद्धांतों के ऊपर वह आधारित होना चाहिए। और एक प्रकार से कह सकते हैं कि जैसे हम लोग फंडामेंटल राइट पढ़े तो फंडामेंटल राइट जो है एक प्रकार से जो हमारी चीजें हैं कि वो आम जनता जो भी सिटीजन है उसके लिए जरूरी है। लेकिन ये जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल है वह यह चीजें हैं कि आप कोई भी नियम कानून को बनाते समय इन बातों को ध्यान में रखकर बनाएं, या इस उद्देश्य की प्राप्ति के लिए आप जो है एक प्रकार से कह सकते हैं कि आपको यह गाइडेंस दिया जा रहा है कि आप इस पथ पर चलें, आप इस उद्देश्य की प्राप्ति के लिए जो है अपने नियम कानूनों को बनाएं। तो वही है डायरेक्टिव प्रिंसिपल। तो ये तो पूरा क्लियर हो गया कि आखिर डायरेक्टिव प्रिंसिपल है क्या। और ऑब्जेक्टिव जो है promoting ideal of social economic democracy. एक देखिए पॉलिटिकल डेमोक्रेसी होता है, हम डेमोक्रेसी को तीन भाग में अगर हम यहाँ स्प्लिट करें या फिर डिवाइड करें तो एक हो गया हमारा पॉलिटिकल डेमोक्रेसी। पॉलिटिकल डेमोक्रेसी में क्या है? पॉलिटिकल डेमोक्रेसी में जैसे हम हमें वोट देने का अधिकार मिले यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज के तरह की, irrespective of caste, class, creed, community, sex, gender, region, religion, ठीक है, कोई भी इन, इसमें डिस्क्रिमिनेशन नहीं, सबको वोट देने का अधिकार है और सबका वोट का एक जो है एक वोट का वन वोट वन वैल्यू, मतलब इक्वल है सब। इसी प्रकार जो है कि वोट देने के साथ साथ चुनाव लड़ने का अधिकार है, इसी प्रकार कहीं आने जाने की स्वतंत्रता। तो एक प्रकार से कह सकते हैं ना कि पॉलिटिकली जो है हम डेमोक्रेटिक कंट्री हम इसे मान सकते हैं। लेकिन आम जनता को सिर्फ राजनीति से ही मतलब नहीं होता, उसको पेट भरने के लिए या फिर उसको जीवन यापन जीने के लिए हमें समाज में रहने के लिए कुछ सामाजिक सिद्धांत या सामाजिक प्रिंसिपल्स भी आवश्यकता इसकी होती है। साथ साथ आर्थिक, जैसे अगर इकोनॉमिकली अगर कोई डेवलप्ड है और कोई इकोनॉमिकली रिच है, सपोज that कि कोई भी, हम जैसे इलेक्शन का एक एग्जाम्पल लेते हैं कि कोई एक गरीब व्यक्ति है, अगर वो चुनाव लड़ना चाहता है, सपोज that, मतलब एज ए उदाहरण, तो वो नहीं लड़ सकता है। अभी ये ये reality and it is harsh reality of any democratic country, क्योंकि चुनाव में बहुत खर्च होते हैं। एक सामान्य सा मुखिया अगर पंचायत या म्यूनिसिपालिटी लेवल पे कोई व्यक्ति खड़े होते हैं तो उसमें दस से बीस लाख रुपया खर्च कर देते हैं। कोई विधायक वगैरह या एम एल ए वगैरह का मतलब इलेक्शन लड़ता है उसमें पचास लाख खर्च हो जाते हैं। कोई अगर कह सकते हैं एम पी वगैरह का, तो उसमें उसी प्रकार का मतलब इतने ह्यूज अमाउंट में मनी का जो है कह सकते हैं ना कि सर्कुलेशन होता है ड्यूरिंग इलेक्शन कैंपेन, चाहे कुछ भी तरीके में किया जाए, वो मैं यहाँ डिस्कस नहीं करना चाहता। बट अगर कोई एक सामान्य सा कोई एक पुअर पीपुल अगर वो खड़ा होना चाहे तो वो पहले यही सोचता है भाई इतना पैसा कहां से लाएंगे। तो politically we are equally, politically we are equal, but on the economic ground we are very, कह सकते हैं कि very wide division between the rich and the poor. आर्थिक रूप से आप भी देखोगे तो पूरे के पूरे भारत में या पूरे पूरे विश्व स्टेज पे भी देखो तो विश्व का कम से कम से कहते हैं कैसे कहते हैं कि अस्सी टू नब्बे परसेंट जो वेल्थ है ना वो एक प्रतिशत पीपल के पास है। तो आप सोच सकते हैं कि आर्थिक रूप से कितना डिफरेंशिएशन है लोगों के बीच में, ठीक है। अभी भी तो हम सामाजिक और ये तो इकोनॉमिक बोल दिया, इकोनॉमिक डेमोक्रेसी हासिल तब होगी जब गरीब लोग और कह सकते हैं कि का उत्थान हो, गरीब लोग भी अधिक से अधिक आय कमाए, उसका भी जो जैसे आपको बिलीव नहीं होगा कि भारत में जो है इतना मल न्यूट्रिशन है, लोग भूखमरी से मर जाते हैं, लोगों को रोजगार नहीं मिल पाता है। तो एक प्रकार से ये कह सकते हैं ना कि आर्थिक जो है तौर पे अभी हम लोकतंत्र की बहाली नहीं कर पाए हैं देश में। जब आर्थिक रूप से, जब economically when each and every citizen become equal, then we can say that India is a economically democratic nation. Right now we are only politically uh, democratic, uh, democratic nation. ठीक। फिर उसी प्रकार सोशल, सोशल मतलब सामाजिक। बहुत सारे समाज में ऐसे होता है अभी भी, जैसे कोई काला है तो उसको चिढ़ा देता है, कोई गोरा है तो उसमें एक प्रकार से भेदभाव है ना कि काले गोरे रंग भेद की अपार्थाइड वाला, या फिर जो अभी देखो ब्लैक लाइव्स मैटर जो अमेरिका में इतना दंगा फसाद हुआ तो काले गोरे के बीच में भेदभाव है। ठीक उसी प्रकार आप देखोगे भारत में तो कई एक कास्टिज्म्स हैं, इसके मध्य में बैकवर्ड लोअर कास्ट होते हैं, S C S T schedule caste schedule tribe, तो इन लोगों में और फिर अपर कास्ट, तो ये सब जो है ना एक प्रकार से जो है सामाजिक कुरीतियां हैं, या फिर कह सकते हैं परंपरागत ऐसी व्यवस्था है जो कि आपस में मनमुटाव या भेदभाव पैदा करता है। तो सामाजिक स्तर पर कैसे समानता लाया जाए, उसके लिए यह जरूरी है कि हम जो है सामाजिक और आर्थिक डेमोक्रेसी के डेवलपमेंट के लिए विदिन जो है पॉलिटिकल डेमोक्रेसी हम यह डायरेक्टिव प्रिंसिपल है कि आप इस डायरेक्टिव प्रिंसिपल को फॉलो करके अपना करके आप जो है एक आइडियल, एक आदर्श समाज जो है निर्म, का निर्माण कर सकें, उसको निर्मित कर सकें, जिसमें कि हम सामाजिक और आर्थिक तौर पे भी हम समान हो, इक्वल हो, ठीक है, irrespective of caste, class, creed, community, sex, gender, region, religion, ठीक है। तो ये चीजें हैं, ये आइडियल है जो कि एक आदर्श के रूप में आपको कुछ गाइडलाइंस बताया गया है। आगे establish welfare states, welfare state देखिए बहुत लोग जो है ना एस्टैब्लिश करना चाहते थे कि कैपिटलिस्ट एक मॉडल होता था, कोई लो, लोगों का जो कोल्ड वार का इशू है कैपिटलिस्ट मॉडल, नहीं तो कम्युनिस्ट मॉडल। तो यहाँ वेलफेयर स्टेट की अवधारणा आई जिसमें कि जो है कि जो भी लोग इस देश के नागरिक हैं तो इस देश का इस, इस, इस स्टेट का ऐसा मॉडल होना चाहिए ताकि जो गरीब लोग हैं उसका भी वेलफेयर हो सके, जो अमीर है तो they are rich enough to buy food and luxurious item, but the poor people unable to buy even the bare necessity, जैसे खाने का वस्तु हो गया, रहने के लिए छत हो गया, कह सकते हैं कि एक सैनिटाइजेशन की व्यवस्था हो, क्लीन जो है फ्यूल गैस की व्यवस्था हो। तो ये सब सारी जो मूलभूत चीज़ें हैं, कह सकते हैं कि प्रॉपर डाइट हो, बैलेंस डाइट हो, जिसके कारण बहुत भारत में बहुत सारा मल न्यूट्रिशन का केसेस वगैरह आते रहते हैं। तो वेलफेयर स्टेट का मतलब क्या है? अभी जैसे कोविड नाइन्टीन में अन्य जन कह सकते हैं ना कि अन्य योजना के तहत जो है तमाम गरीबों को पाँच पाँच किलो पर व्यक्ति जो है राइस और वीट डिस्ट्रीब्यूट किया गया था। तो ये एक एग्जाम्पल दे सकते हैं कि वेलफेयर स्टेट कैसा होना चाहिए कि अमीर लोग तो भाई जो भी है अपने बिजनेस से या जो जिस भी या जॉब पेशा या जो भी उनका आधार है, सोर्स ऑफ इनकम है, वो डेवलप्ड कर लेंगे अपने आप को। लेकिन जो large section of the society है, the poor people, the vulnerable people, ठीक है, उनके लिए स्टेट क्या वेलफेयर मेजर्स उठा रही है, उनके लिए क्या क्या स्कीम्स लॉन्च कर रही है। ठीक है, जैसे भारत में किसानों को बहुत सारी चीज में सब्सिडी दिया जाता है, एल पी जी में सब्सिडी दिया जाता है। जैसे वृद्ध जन जो होते हैं, सीनियर सिटीजन होते हैं, उनके लिए देखते हो टिकट का एक रेलवे टिकट में एक स्पेशल काउंटर बना दिया जाता है। ठीक इसी प्रकार दिव्यांगजनों को कुछ रिजर्वेशन दिया जाता है, या फिर जो भी अभी lower strata of the society है, जो कह सकते हैं कि लो कास्ट में है, शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल है, उन लोग को रिजर्वेशन दिया जाता है ताकि वो समानांतर आ सके। तो यह एक वेलफेयर मेजर है, ये एक पॉजिटिव मेजर है जो कि स्टेट के द्वारा उठाया जाता है। ठीक है, तो कॉन्स्टिट्यूशन डिक्लेयर करता है कि the principles are fundamental in the governance. एक चीज देखो और मैं यहां भूल गया कि नॉन जस्टिसिएबल और नॉन इन्फोर्सेबल। देखिए जब हम फंडामेंटल राइट के बारे में पढ़ रहे थे तो फंडामेंटल राइट क्या है? They are justiciable in nature. Justiciable मतलब उस पर हम कोर्ट में जा सकते हैं, कोर्ट से हम अपनी बातों को मनवा सकते हैं। If someone, even the state, try to breach my fundamental right, they then I can directly approach to the Supreme Court or High Court so that I protect my fundamental right. अगर कोई व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति, कोई समाज या इनफैक्ट स्टेट, स्टेट मतलब सरकार, सरकार भी अगर आपके मौलिक अधिकारों का हनन करने का प्रयास करती है, छीनने का प्रयास करती है, तो आप कोर्ट जा सकते हैं और कोर्ट में आप अपने मौलिक अधिकारों को मनवा सकते हैं। तो ये मौलिक अधिकार था, फंडामेंटल राइट। लेकिन डायरेक्टिव प्रिंसिपल में ऐसा नहीं है। डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में सरकार के ऊपर है, या चाहे तो सरकार माने या ना माने, आप इसमें कोर्ट नहीं जा सकते। ये नॉन जस्टिसिएबल है और नॉन इन्फोर्सेबल, मतलब आप इसमें जाके जो है सरकार को बाध्य नहीं कर सकते हैं कि आप इस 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 जो है डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में जो लिखा गया है इस आधार पर आप कानून बनाए हैं, इस तत्व और इस एलिमेंट्स को आप कानून में लाए, नहीं, you can not enforce the government. ठीक है, सो कह सकते हैं कि ये डिफरेंसेस है directive principle of the state. ये एक डायरेक्टिव है, एक निर्देश है। ठीक है, फंडामेंटल राइट्स में और डायरेक्टिव प्रिंसिपल में एक एक डिफरेंसेस बताया। आगे कॉन्स्टिट्यूशन जो हमारा संविधान जो है डायरेक्टिव प्रिंसिपल को के बारे में दो लाइनें लिखता है, वो है the principles are fundamental in governance. Principle जो है या डायरेक्टिव प्रिंसिपल जो है, या कह सकते हैं कि निर्देशक तत्व जो है, सिद्धांत जो है, या फंडामेंटल इन गवर्नेंस है, मतलब सरकारी कामकाज में, इसका कह सकते हैं ना कि एक आधार है, फंडामेंटल है, ये मौलिक है of the country and duty of the state to apply this principle in making law. और राष्ट्र के कह सकते हैं कि जो भी अभी संचालक होते हैं, जो प्रधानमंत्री होते हैं या स्टेट लेवल पे जो मुख्यमंत्री होते हैं या जो भी सरकारें होती है, राज्य सरकारें या पंचायत लेवल पे, उसको ये कह सकते हैं ना कि एक उनको एक जिम्मेदारी दी जाती है, ठीक है, उनकी एक ड्यूटी बनती है कि जब भी आप कोई नियम कानून बना रहे होते हैं, making law, making rules and regulation, drafting bill, ठीक है, कोई भी जब आप नियम कानून बना रहे होते हैं तो आप इन तमाम प्रिंसिपल्स जो कि डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में बताए गए हैं उसके तत्वों को, उसके सिद्धांतों को अपनी नियमों कानून में उसका समावेश करें, उसे एसिमिलेट करें, उसे अप्लाई करें। और ये स्टेट की एक मोरल ऑब्लिगेशन है। मोरल ऑब्लिगेशन मतलब नैतिक जिम्मेदारी, नैतिक बाध्यता, ऑब्लिगेशन मतलब बाध्यता, ओब्लिक्ट, ठीक है। एक एक बहुत ही इंपॉर्टेंट केस है, ठीक है, मिनर्वा मिल्स केस, ठीक है, मिनर्वा मिल्स केस ये मैंने अंडरलाइन कर दिया, इसे याद रखना है। यह नाइनटीन एटी का केस है जिसमें सुप्रीम कोर्ट का एक बहुत ही सुंदर जजमेंट आता है, लैंडमार्क जजमेंट है मिनर्वा मिल्स केस, जिसमें सुप्रीम कोर्ट कहती है कि the Indian constitution is founded on the bedrock. Bedrock समझते हैं, रॉक को जो है डिवाइड किया गया है, तो उसमें है कई एक सॉइल आते हैं, ठीक है। सबसे नीचे जो होता है ना बेड रॉक होता है, जिसमें कि पत्थर वगैरह बहुत अधिक होते हैं, ठीक है, बेड रॉक। उसके बाद जो है सबसे ऊपर जो होता है सॉफ्ट सॉइल होता है, जिसमें कि जो है जमीन के ऊपर का जो सॉइल है, तो उस तरह सॉइल को डिवाइड किया गया। तो bedrock of the balance between the fundamental right and directive principles कह सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है, the Indian constitution is founded on the bedrock. Bedrock bedrock मैंने पहले ही बता दिया, वह आधार, ठीक है, किसके है, बीच में है fundamental right and directive principle. जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल है और फंडामेंटल राइट है, जो निर्देशक तत्व है और मौलिक अधिकार है, इन दोनों के संतुलन के आधार पर जो है हमारा संविधान का निर्माण हुआ, एक प्रकार से कह सकते हैं, ठीक है। फाउंडेड मतलब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन फाउंडेड, यह जो इसकी स्थापना होती है, इसका निर्माण होता है on the bedrock of the balance between the fundamental right and the directive principle. Is that clear? तो ये डायरेक्टिव प्रिंसिपल के बारे में हम लोगों ने पूरा का पूरा कंप्लीट कर लिया। ये संविधान के एक इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं। जब हम directive principle of state policy के पूरा का पूरा चैप्टर पढ़ेंगे ना, तो इसके पूरे के पूरे डिटेल में पढ़ेंगे। अब हम अभी हम कॉन्स्टिट्यूशन के फीचर्स को पढ़ रहे हैं बस, तो यहाँ short and sweet summary provide करा है बाय Indian Polity Laxmikant. तो आज के लिए इतना ही। अगर ये क्लास आपको मोटिवेट कह सकते हैं ना कि आप इससे थोड़ी बहुत मोटिवेट हुए हैं या फिर इससे को समझने में आसानी हुआ होगा, आप हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर सकते हैं। Also press the bell icon. कोई क्वेरीज, कोई comment, suggestion, advice comment box में जरूर पूछें। Thank you once again, have a great day.